Welcome friends, welcome to my YouTube channel IAS Yatra. Friends, आज का टॉपिक आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। यदि आप UPSC मेंस अटेम्प्ट करने जा रहे हैं जो कि जनवरी 2021 में होने वाला है, तो ये टॉपिक आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक देखिएगा। ये जीएस पेपर थ्री से रिलेटेड टॉपिक है, जीव विज्ञान और पर्यावरण से संबंधित है। आज का टॉपिक है जलवायु परिवर्तन से निपटने में वनों की भूमिका और पर्यावरण प्रभाव आकलन क्या है, हम इस पर भी चर्चा करेंगे साथ में। ये जो EDITORIAL है उसमें the Hindu, the Indian Express और Business Line आदि में प्रकाशित लेखों का विश्लेषण किया गया है। तो फ्रेंड्स, यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जानते हैं चर्चा में क्यों है। इस लेख में जलवायु परिवर्तन की चुनौती और इससे निपटने के प्रयासों में वनों की भूमिका और उससे संबंधित विभिन्न पहलुओं पर चर्चा की गई है। पिछले माह संयुक्त राष्ट्र महासभा की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता शिखर सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व करते हुए केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री ने वर्ष 2030 तक बंजर तथा वनों की कटाई वाली 2.6 करोड़ हेक्टेयर भूमि को पुनर्स्थापित करने की भारत की प्रतिबद्धता को दोहराया था। वर्तमान में जलवायु परिवर्तन और वैश्विक तापमान में वृद्धि के कारण जैव विविधता को हो रही क्षति को रोकने के लिए प्रदूषण तथा उत्सर्जन को कम करने के प्रयासों के साथ पारिस्थितिकी तंत्र में सुधार लाने पर विशेष ध्यान दिया जाना बहुत ही आवश्यक है। वर्ष 2021 से 30 को संयुक्त राष्ट्र पारिस्थितिकी तंत्र पुनर्बहाली दशक UN decade of ecosystem restoration UNCCD के रूप में घोषित किए जाने और पोस्ट 2020 बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क की तैयारी के बीच आने वाला दशक विभिन्न मानवीय तथा गैर मानवीय गतिविधियों से प्रभावित हुए स्थलीय एवं जलीय पारिस्थितिकी तंत्रों की पुनर्बहाली के प्रयासों में कई गुना वृद्धि की मांग करता है। अब जानते हैं Forest Landscape Restoration FLR क्या है। Forest Landscape Restoration पारिस्थितिकी कार्यक्षमता को पुनः प्राप्त करने, वनोन्मूलन से प्रभावित क्षेत्रों में मानव कल्याण को बढ़ावा देने और भिन्न भिन्न भू उपयोग से संबंधित सभी हितधारकों के लिए वस्तुओं एवं सेवाओं की एक विस्तृत श्रृंखला उपलब्ध कराने की एक लंबी प्रक्रिया है। जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को कम करने में वनों की भूमिका क्या है, ये जान लेते हैं। पेड़ और अन्य वनस्पतियों प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से पर्यावरण से कार्बन डाइऑक्साइड को कम करने में सहायता करती हैं। साथ ही मृदा भी पशुओं और पौधों से मिलने वाले जैविक कार्बन को अवशोषित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं।
हालांकि मृदा में अवशोषित इस प्रकार के कार्बन की मात्रा भूमि प्रबंधन प्रथाओं, खेती के तरीकों, मिट्टी के पोषण और तापमान के साथ बदलती रहती हैं। जलवायु परिवर्तन जैसी गंभीर चुनौती से निपटने के अलावा वन हमारे दैनिक जीवन में कई तरह से महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ IUCN की एक रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक स्तर पर लगभग 1.6 बिलियन लोग वैश्विक आबादी का लगभग 25 परसेंट अपनी आजीविका के लिए वनों पर निर्भर हैं, जिनमें से बहुत से लोग विश्व के सबसे गरीब वर्ग से संबंधित हैं। वन प्रत्येक वर्ष स्वच्छ जल और स्वच्छ मिट्टी के अतिरिक्त लगभग 70 से 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर की वस्तुएं एवं सेवाएं उपलब्ध कराते हैं। विश्व की कुल स्थलीय जैव विविधता का लगभग 80 प्रतिशत भाग वनों से संबंधित है। जलवायु परिवर्तन से निपटने हेतु किए गए प्रयास, तो पेरिस समझौते के विषय में बात करते हैं। इसके विषय में आप सभी जानते होंगे कि अनुच्छेद पाँच के तहत सदस्य देशों से ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को नियंत्रित करने हेतु वन उन्मूलन को रोकने पर विशेष जोर देने की मांग की गई है। साथ ही यह अधिकांश देशों द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान Nationally Determined Contribution NDC की प्रतिबद्धताओं में भी परिलक्षित होता है। गौरतलब है कि NDC में वन्य क्षेत्र के सुधारों के माध्यम से जलवायु परिवर्तन से निपटने के प्रयासों को भी शामिल किया गया है। जर्मनी द्वारा IUCN के साथ मिलकर वर्ष 2011 में बॉन चैलेंज की शुरुआत की गई, जिसके तहत वर्ष 2020 तक 150 मिलियन हेक्टेयर और वर्ष 2030 तक साढ़े तीन सौ मिलियन हेक्टेयर बंजर तथा वनोन्मूलन से प्रभावित क्षेत्र की पुनर्बहाली का लक्ष्य रखा गया है। भारत वर्ष 2015 में बॉन चैलेंज की पहल में शामिल हुआ और इसके तहत भारत द्वारा 21 मिलियन हेक्टेयर बंजर तथा वन उन्मूलन से प्रभावित क्षेत्र की पुनर्बहाली की बात कही गई थी। इस लक्ष्य को सितंबर 2019 में दिल्ली में आयोजित मरुस्थलीकरण रोकथाम पर संयुक्त राष्ट्र अभिसमय सम्मेलन के दौरान बढ़ाकर वर्ष 2030 तक 26 मिलियन हेक्टेयर कर दिया गया। इसके साथ ही भारत द्वारा NDC के तहत वर्ष 2030 तक अतिरिक्त वन एवं वृक्ष आवरण के माध्यम से 2.5 से 3 अरब टन कार्बन डाइऑक्साइड समतुल्य अतिरिक्त कार्बन सिंक तैयार करने का लक्ष्य रखा गया है। अब चुनौतियां क्या हैं ये भी जान लेते हैं। जलवायु परिवर्तन, सूखा एवं बाढ़ की घटनाओं में वृद्धि, भूस्खलन आदि के कारण उपजाऊ भूमि का तीव्र क्षरण हो रहा है। यूएनसीसीडी के अनुसार भोजन, चारा, ईंधन और कच्चे माल की बढ़ती मांग से भूमि पर दबाव तथा प्राकृतिक संसाधनों के लिए प्रतिस्पर्धा में वृद्धि हुई है। विश्व की कुल मानव आबादी का लगभग 18 परसेंट और पशुओं की आबादी का 15 परसेंट हिस्सा भारत में पाया जाता है, जबकि विश्व के कुल भूभाग का मात्र 2.4 परसेंट हिस्सा ही भारत के अंतर्गत है। ऐसे में देश में नागरिकों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए प्राकृतिक संसाधनों पर दबाव बढ़ता जा रहा है। आंध्र प्रदेश में वर्षा की कमी के कारण किसानों की बोरवेल पर निर्भरता बढ़ती जा रही है, जिससे मिट्टी की शुष्कता में भी वृद्धि देखी गई है। झारखंड राज्य में अनियंत्रित खनन के कारण मृदा अपरदन और जल संकट में काफ़ी वृद्धि हुई है। केंद्रीय भू-जल बोर्ड के आंकड़ों के अनुसार राज्य के गिरिडीह जिले के एक ब्लॉक में जल स्तर वर्ष 2013 से 17 के बीच 8 मीटर से गिरकर 10 मीटर तक पहुँच गया है। वहीं गोवा राज्य में खनन और बढ़ते शहरीकरण, गुजरात में चारागाह एवं कृषि के लिए भू अतिक्रमण के नकारात्मक प्रभाव देखने को मिले हैं। वन उन्मूलन पे बात करते हैं अब। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार पूर्वोत्तर भारत के वनावरण क्षेत्रफल में लगभग सात सौ पैंसठ वर्ग किलोमीटर की कमी आई है। असम और त्रिपुरा को छोड़कर पूर्वोत्तर के बाकी सभी राज्यों के वनावरण क्षेत्रफल में कमी आई है। इस रिपोर्ट के अनुसार राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में कुल वन क्षेत्रफल लगभग एक सौ पंचानवे पॉइंट चवालीस वर्ग किलोमीटर है, जो इसके कुल क्षेत्रफल का 13.18 परसेंट ही है। रिपोर्ट के अनुसार देश का कुल वन क्षेत्र सात लाख बारह हजार दो सौ उनचास वर्ग किलोमीटर का है, जो देश के भौगोलिक क्षेत्रफल का 21.67 परसेंट है। गौरतलब है कि राष्ट्रीय वन नीति 1988 के तहत इसे देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कम से कम एक तिहाई रखने का लक्ष्य रखा गया था। महाराष्ट्र में प्रतिवर्ष राज्य वन विभाग से प्राप्त परमिट का उपयोग करते हुए वर्ष 2005 से 14 के बीच 10 लाख से अधिक वृक्ष काटे जा चुके हैं, जबकि इसी दौरान लगभग 2.6 लाख पेड़ अवैध रूप से काट दिए गए। नागालैंड में झूम कृषि और अन्य दैनिक ज़रूरतों के लिए वन उन्मूलन से तेजी से लुप्त हो रहे वानस्पतिक आवरण ने राज्य में मिट्टी के कटाव की घटनाओं में वृद्धि की है। अब मरुस्थलीकरण के विषय में चर्चा करते हैं। यूएनसीसीडी के अनुसार मरुस्थलीकरण प्रतिवर्ष विश्व भर में लगभग 12 मिलियन हेक्टेयर उपजाऊ भूमि को प्रभावित करता है। मरुस्थलीकरण से प्रभावित शुष्क भूमि न केवल अपनी उपजाऊ क्षमता बल्कि जल प्रणालियों के प्रबंधन और कार्बन संरक्षित करने जैसी पारिस्थितिकी तंत्र सेवाओं की अपनी क्षमता को भी खो देती है। मानव इतिहास में मरुस्थलीकरण की घटना कोई नई बात नहीं है, परंतु चिंता का कारण यह है कि हाल के दशकों में इसकी गति में 30 से 35 गुना की वृद्धि देखी गई है। पिछले दो दशकों के दौरान विश्व में लगभग एक चौथाई भूमि का क्षरण देखने को मिला है। इसरो के अहमदाबाद स्थित अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र Space Application Centre SAC द्वारा वर्ष 2018 में प्रकाशित एक रिपोर्ट के अनुसार भारत के कुल क्षेत्रफल का लगभग 30 प्रतिशत या छियानवे पॉइंट चालीस मिलियन हेक्टेयर हिस्सा भूक्षरण से प्रभावित है।
ऊर्जा एवं संसाधन संस्थान टेरी की एक रिपोर्ट के अनुसार भूक्षरण के कारण प्रतिवर्ष सरकार को लगभग 48.8 बिलियन अमेरिकी डॉलर की क्षति होती है। अपर्याप्त प्रतिपूरक वनीकरण। हाल ही में हिमधारा एनवायरमेंट रिसर्च एंड एक्शन कलेक्टिव द्वारा प्रकाशित एक अध्ययन के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले में बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के विकास के लिए किए गए वन व्यपवर्तन फॉरेस्ट डाइवर्जन के बदले प्रतिपूरक वनीकरण Compensatory Afforestation के तहत केवल 10 प्रतिशत पौधे ही लगाए गए तथा लगाए गए पौधों की उत्तरजीविता की दर मात्र 3.6 परसेंट ही थी। अब समाधान क्या हो सकते हैं ये भी जान लेते हैं इसके। एफएसआई के एक अध्ययन के अनुसार यदि देश में प्रभावित हुए कुल वन क्षेत्र के 50 प्रतिशत हिस्से की पुनर्स्थापना की जाती है तो वर्ष 2030 तक इससे 1.63 बिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड के समतुल्य कार्बन सिंक को बढ़ाया जा सकता है, जबकि 70 प्रतिशत की पुनर्स्थापना से कार्बन सिंक में 3.39 बिलियन टन की वृद्धि की जा सकती है। देश में वनावरण को बढ़ाने के लिए निम्नलिखित उपायों को अपनाया जा सकता है। पहला उपाय है गंभीर रूप से प्रभावित और खुले वनों वृक्षों का घनत्व 10 से 40 प्रतिशत की पुनर्स्थापना, बंजर भूमि का वनीकरण, कृषि वानिकी, हरित गलियारों का विकास, रेलवे लाइन, नहरों, नदियों और सड़कों के किनारे वृक्षारोपण। वर्तमान में भारत में वन प्रबंधन के तीन प्रमुख उद्देश्य हैं जिन्हें वन परिदृश्य की पुनर्बहाली का मार्गदर्शन करना चाहिए। जल के लिए वनों का प्रबंधन, इसके तहत भूजल पुनर्भरण को बढ़ाने के साथ साथ नदियों और झरनों में सतही प्रवाह और उपसतही प्रवाह को बनाए रखना शामिल है। इसके माध्यम से कई अन्य लाभ जैसे वनाग्नि के मामलों में गिरावट आदि के लक्ष्यों को भी प्राप्त किया जा सकता है। कार्बन सिंक के रूप में वनों का प्रबंधन, पेड़ पौधों द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड के संग्रह के अतिरिक्त वन उस क्षेत्र के पारिस्थितिकी तंत्र को मजबूत करते हैं जिसके माध्यम से इसके विभिन्न घटक पर्यावरण में कार्बन उत्सर्जन को कम करने में सहायता करते हैं। तीसरा, आजीविका के लिए वनों का प्रबंधन। विश्व में लाखों लोग अपनी आजीविका के लिए प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रूप में वनों पर निर्भर करते हैं। ऐसे में नीतियों के निर्माण के दौरान वन संरक्षण और इस पर आश्रित लोगों के हितों के बीच संतुलन को बनाए रखने पर ध्यान देना बहुत ही आवश्यक होगा।
आगे की राह, देश में वन परिदृश्य की पुनर्बहाली की पहल के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए सभी हितधारकों के बीच इसके विभिन्न घटकों जैसे एफएलआर के लिए चयनित क्षेत्र की परिभाषा और इसके चयन की प्रक्रिया, योजना की निगरानी हेतु एक मानक का निर्धारण आदि के मामलों में समान समझ और मजबूत समन्वय का होना बहुत ही आवश्यक है। वर्तमान में केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत बॉन चैलेंज की निगरानी के लिए स्थापित समिति को इस परियोजना के मार्गदर्शन और समन्वय का कार्य दिया जा सकता है। योजना के क्रियान्वयन की निगरानी हेतु green house sorry Green India Mission के निगरानी फ्रेमवर्क और व्यापक संकेतकों को आधार के रूप में उपयोग किया जा सकता है। पिछले तीन दशकों के दौरान जिला और राज्य स्तरीय समन्वय समितियों के अलावा संरक्षण समिति, वन पंचायतों और ग्राम सभाओं के माध्यम से संयुक्त वन प्रबंधन के तहत जमीनी स्तर पर सभी हितधारकों को साथ लाने के लिए कई संस्थानों का विकास किया गया है। ऐसे में पुनर्बहाली के प्रयासों को स्थायित्व प्रदान करने के लिए सभी हितधारकों की भागीदारी के साथ उनके बीच उत्तरदायित्वों को साझा करने पर विशेष ध्यान देना होगा। अब इससे जुड़ा हुआ एक प्रश्न भी देख लेते हैं जो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि UPSC MAINS 2021 में हमें देखने को मिल सकता है। जलवायु परिवर्तन से निपटने में वनों की भूमिका की समीक्षा करते हुए वर्तमान में भारत में वन संरक्षण की चुनौतियों और इसके समाधान के लिए विकल्पों पर चर्चा कीजिए। फ्रेंड्स, आप point to point comment section में मैं चाहता हूं कि आप इसका आंसर मुझे लिख के भेजें, मैं उसको स्वयं चेक करूंगा और उसका रिप्लाई भी करूंगा आपको। और यदि आपके कुछ प्रश्न हो तो उसको कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मुझे उसका आंसर देने में खुशी होगी। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. और यदि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, मैं इसी तरह के वीडियोस आपके लिए लाता रहूँगा, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, घर में रहिए, कोरोना से बच के रहिए, मास्क का उपयोग कीजिए, समय-समय पर अपने हाथों को धोते रहिए। Thank you for watching friends, good bye.